सो अभी बिग बॉस घर के अंदर love kataria और vishal pandey के बिग बॉस घर से इविक्ट होने यानी कि बाहर जाने का खतरा आ चुका है। जैसे अगर डबल इविक्शन होता है तो love kataria और vishal pandey दोनों घर से बाहर निकल जाएंगे, बट अगर सिंगल इविक्शन होता है तो इन दोनों में से कोई एक निकल सकता है। अब ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि इस वे के लिए जो नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट थे armaan malik, shivani kumari, vishal pandey और love kataria, उनमें से एक यानी कि armaan malik को तो ranveer shorey ही बिग बॉस से मिले हेड ऑफ हाउस के पावर से बचा लिए यानी कि सेव कर लिए। और दूसरा अभी कुछ देर पहले लाइव फीड में एक इम्यूनिटी टास्क हुआ है जिसमें इलेक्शन कैंपेन करना था, यानी कि बचे तीन कंटेस्टेंट love kataria, shivani kumari और vishal pandey के लिए बाकी घर वालों को वोट करना था। जिसमें हुआ क्या है कि love kataria को दो वोट मिले हैं, साई राव का और ranveer shorey का। vishal pandey को तीन लोगों का वोट मिला है, armaan malik, कृतिका मलिक और shivani kumari. और shivani kumari को टोटल चार लोगों का वोट मिला है, यस love kataria, vishal pandey, सना मकबूल और नेजी का। अब इस टास्क के अंदर ये था कि जिसको ज्यादा वोट मिलेगा वो सेव हो जाएगा, तो इस तरीके से shivani kumari बच गई है नॉमिनेशन से। लेकिन बाकी के बच्चे दो कंटेस्टेंट vishal pandey और love kataria अभी भी खतरे में है। सो ओवरऑल यही दिखा जा रहा है कि अगर डबल इविक्शन होता है तो love kataria और vishal pandey दोनों बाहर जाएंगे, बट अगर सिंगल इविक्शन होता है तब love kataria और vishal pandey में से कोई एक है जो कि बिग बॉस घर से बाहर यानी कि इविक्ट हो सकता है। तो अब आप लोग comment करके बताना कि आपको क्या लगता है कि कौन बाहर जाने वाला है इस बारी। बाकी कंफर्म रिजल्ट जो भी आएगा आपको अपडेट कर देंगे, बस सब्सक्राइब करके रख लेना।